Hello Everyone, इस वीडियो में मैंने जिस टॉपिक को इंक्लूड किया है वो है अर्थ के two motion, rotation and revolution. Earth solar system के अदर प्लैनेट्स की तरह अपने इलिप्टिकल ऑर्बिट पर सन के चारों तरफ रिवॉल्व करते हुए अपने एक्सेस पर भी रोटेट होती रहती है। अर्थ सरफेस के different phenomena, day and night, seasons, wind movement and ocean currents इन्हीं टू मोशन के द्वारा अकर होते हैं। ये टू प्राइमरी मोशंस हैं क्या? सबसे पहले जानेंगे रोटेशन के बारे में। अर्थ अपने एक्सेस पर वेस्ट टू ईस्ट रोटेट होती है। वो अपना वन स्पिन 23 आवर्स 56 मिनट्स 4 सेकेंड्स में कंप्लीट करती है। अर्थ का अपने एक्सेस पर यह मूवमेंट रोटेशन कहलाता है। अर्थ हमेशा same direction towards the pole star झुकी रहती है। जिस एंगल पर अर्थ टिल्टेड है उसे inclination of the earth's axis कहा जाता है। अर्थ का ये एक्सेस ग्लोब पर इमेजिनरी लाइंस के द्वारा शो किया जाता है, जो अर्थ के सेंटर पॉइंट से होकर गुजरता है। ये एक्सेस अर्थ के ऑर्बिटल प्लेन की वर्टिकल लाइन से 23 एंड हाफ डिग्री एंगल पर झुकी हुई है। मीन्स अगर ये line plane of the earth's orbit से पैरेलल ड्रॉ की जाए तो एक्सेस 66 एंड हाफ डिग्री एंगल पर बनेगा। अर्थ के रोटेशन की speed at the equator 1650 kilometre per hour है, जो टूवर्ड्स द पोल्स डिक्रीज होती जाती है। अर्थ के इस मूवमेंट के कारण ही दिन और रात होते हैं, लेकिन इंक्लाइंड एक्सेस के कारण डे एंड नाइट का ये ड्यूरेशन सभी प्लेसेस पर इक्वल नहीं होता। अपने एक्सेस पर रोटेट करते हुए जो पार्ट सनलाइट फेस करता है वहाँ पर दिन और जिस पार्ट पर सन की लाइट नहीं पहुँचती वहाँ रात होती है। किसी भी प्लेस में दिन का टाइम स्काई में सन की हाइट के द्वारा डिटरमाइन किया जाता है। हमें सन, मून और stars east to west move करते हुए प्रतीत होते हैं। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि earth west to east spin करती है। ये एक्सपीरियंस बिल्कुल वैसा ही है जैसे चलती हुई ट्रेन से पेड़ या वस्तुएँ विपरीत दिशा में दिखाई पड़ती हैं। अर्थ के रोटेशन की स्पीड एटमॉस्फेयर के जनरल सर्कुलेशन पर अपना प्रभाव डालती है। Winds and ocean currents northern hemisphere में राइट एंड सदर्न हेमिस्फीयर में लेफ्ट डिफ्लेक्ट हो जाती हैं।
अर्थ का ये Rotation ओशियन वाटर के मूवमेंट्स पर भी अपना प्रभाव डालता है। अब बात करते हैं Revolution की। अर्थ अपने एक्सेस पर मूव करते हुए सन के चारों तरफ इलिप्टिकल ऑर्बिट पर राउंड करती है। अर्थ का ये मोशन Rotation के साथ अर्थ के इन्वायरमेंट को कॉम्प्लेक्स बनाता है। अर्थ सन के चारों तरफ 29.8 किलोमीटर पर सेकंड की एवरेज स्पीड से चक्कर लगाती है। सन के नियरेस्ट पहुँचने पर ग्रेविटेशनल फोर्स के कारण अर्थ तेज़ी से मूव करती है, उसके कंपैरिजन में जब वो सन से दूर होती है। इसलिए Revolution की स्पीड ऑर्बिट पर एक समान नहीं होती। अर्थ सन के चारों तरफ अपना एक चक्कर 365 days 5 hours 48 minutes and 45.51 second में कंप्लीट करती है, जिसे 365 डेज 6 आवर्स में कैलकुलेट किया जाता है। इस तरह वन सोलर ईयर की लेंथ 365 डेज की होती है एंड रिमेनिंग सिक्स आवर्स प्रत्येक फोर ईयर के बाद फरवरी मंथ में एडिशनल डे के रूप में ऐड किया जाता है, जो लीप ईयर कहलाता है। अर्थ का एक्सेस ऑर्बिटल प्लेन पर 66 एंड हाफ डिग्री एंगल पर झुका रहता है और अर्थ सरफेस तक पहुँचने वाली सन की हीट इसी एंगल पर डिपेंड करती है। सन की रेज जितनी अधिक वर्टिकल होगी वो प्लेस उतना ही अधिक गर्म होगा, क्योंकि direct vertical rays small area में केंद्रित होंगी, जबकि same amount of heat oblique rays के कारण लार्ज एरिया में स्प्रेड होगी। अर्थ के टिल्टेड एक्सेस के कारण सन के चारों तरफ मूव करते हुए जब नॉर्दर्न हेमिस्फीयर सन की तरफ झुका रहता है तो यहाँ summer season and southern hemisphere जो उस समय सन से दूर होता है वहाँ विंटर सीजन होती है। और जब ये सिचुएशन रिवर्स्ड होती है, मीन्स साउथ पोल सन की तरफ झुका रहता है और नॉर्थ पोल सन से फारदेस्ट पोजीशन में होता है, तो south pole summer and north pole winter season face करता है। अगर अर्थ का एक्सेस प्लेन ऑफ ऑर्बिट से परपेंडिकुलर होता तो सभी प्लेसेस पर दिन और रात बराबर होते और सीजन्स भी एक समान होते। Revolution एक एनुअल साइकिल है, इसलिए seasons year after year repeat होते रहते हैं।
अर्थ के इलिप्टिकल ऑर्बिट के कारण during the revolution Earth and sun के बीच का डिस्टेंस डिफरेंट होता है। जब अर्थ सन के क्लोजेस्ट होती है तो ये पोजीशन पेरिहीलियन एंड जब फारदेस्ट होती है तो ये पोजीशन अफीलियन कहलाती है। Revolution के दौरान अर्थ का lighted part circle of illumination कहलाता है। ट्वेंटी फर्स्ट जून को अर्थ का नॉर्थ पोल सन की तरफ झुका रहता है एंड ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पर सीधा चमकता है। ये दिन समर सॉल्स्टिस कहलाता है। ट्वेंटी सेकेंड दिसंबर को सदर्न हेमिस्फीयर सन की तरफ झुका रहता है, इसलिए यह दिन विंटर सॉल्स्टिस के नाम से जाना जाता है। साल में दो दिन सन 90 डिग्री एंगल पर इक्वेटर के ऊपर वर्टिकली चमकता है। These days are twenty first March और vernal equinox and twenty third September और autumnal equinox. At the equinoxes throughout the world days and nights equal length में होते हैं। इस तरह equinoxes and solstice fixed date के अकॉर्डिंग अर्थ की सन से ऑप्टिमम डिस्टेंस पोजीशंस शो करते हैं। इस तरह से आपने इस वीडियो से ये समझा कि अर्थ के ये two primary motion, orbital orbit पर Rotation and Revolution के दौरान किस तरह अर्थ सरफेस पर डिफरेंट फिनोमिना क्रिएट करते हैं। अगर आपको यह वीडियो हेल्पफुल लगा हो तो इसे ज़रूर लाइक करें और अगर आप किसी और टॉपिक से रिलेटेड वीडियो चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। न्यू अपडेट्स देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मुझे इंस्टाग्राम पे ज़रूर फॉलो करें। Thank you.